दोस्तों अभी Mbox Coin की प्राइस की बात करें कि इसकी प्राइस अल्मोस 2.6 UATT चल रही है अच्छा खासा downtrend इसकी प्राइस में देखने को मिला है अच्छा खासा retracement इसकी प्राइस में है इसकी प्राइस में है कौन से एरियास है जो आपके लिए best entry points हो सकते हैं कुछ किन एरि Coin D6 App डाउनलोड नहीं किया है तो जल्दी से Coin D6 App डाउनलोड करें क्योंकि इसमें मिल रहा है 100 रुपया का Ethereum साइन बोनस और आप अपने दोस्तों को refer करके भी यहां पर Ethereum अर्ण कर सकते हैं तो यहां लिंक के description में यहां से डाउनलोड करेंगे तब ही आपको sign up bonus देखने को मिलेगा अभी इसकी price 2.6 USD चल रही है 4 hour के चार्ट हम अगर थोड़ा सा देखे तो एक जो moment है 2.3 से लेके यहां पर 3 USD के round में 2.8 वाल एरिया यहां पर moment हो रहा है याने almost 10-15% का एक moment जो है वो देखने को मिल रहा है up and down चल रहा है pump and dump आप देखे रहा है market में पिछले 5-6 दिनों से जहां Bitcoin ने 32 वाल एरिया टच किया था उससे उपर की तरफ maintain किया हुआ है तब ही से market में इस ताइप का moment हमें देखने को मिल रहा है और almost 10-15% और कुछ coins ऐसे जिनमें हमें अच्छे opportunity भी यहां पर मिल रही है dip buying opportunity long term के perspective से थोड़ा सा तबियात ठीक नहीं है तो बहुत सारे institution यहां पर buy करेंगे क्योंकि यह एक अच्छी dip है तो इस area पर हमें चूक नहीं क्योंकि देखिए ऐसा रहता है कि हर बार हर बार जब भी moment market में होता है अच्छा moment होता BTC यहां पर 50,000-60,000 चला जाएगा तब बहुत सारे लोग फिर high Allah करेंगे buy करेंगे buy करने क बोलेंगे dip में जो है वहां पर हमारी लिए एक अच्छी opportunity रहती लेकिन लगभग 90% जो लोग रहते हैं जो retail investors है वो यहां पर अपना पेशा जो है इन areas पर यहां पर गवा देते हैं अगर हम daily closing में देखें तो इन areas पर उनका पेशा लगा हुआ रहता है यहां पर इस coin में बहुत सारो लोगों ने 6 USGT 8 USGT वाल area पर buy किया हुआ इसको 10 USGT पर buy किया हुआ और बहुत सारे लोग तो मैं यह को हूँ कि 10 USGT से उपर भी हो सकता है buy किया हो तो यहां पर वो लोग पेशा लगा देते हैं या तो लोस में sell करते हैं क्योंकि वहां तक रिका और होने मे यहां पर एक deep आईएगो कि अगर आप इसकी listing देखे तो 1.96 पर इसकी listing हुई थी बिनाजपर यहां से moment हमें एक अच्छा देखने को मिला था 10 USGT वाला area टच किया था वापिस से almost उसी area पर आया है और इसको support यहां पर 2.4 से लेके 2.5 USGT वाला जो area यह एक support निकल के आया इसके लिए और इससे उपर daily closing हमें देखने को मिल रही है चार-पांच दिन से इस area को यह hold किये हुए आप यहां पर अगर देखे तो previously 2.3 USGT area टच किया था वहां से उपर के तरफ एक, दो, तीन, चार, पॉँआ, छे, साथ और आठ दिन हो गया है आठ दिन से इस area को maintain किय resistance को यहां से उपर के तरफ एक, वह almost 3.3 USGT है, तो वहां तक अभी यह try नहीं कर रहा है, ज्यादा moment हमें देखने को नहीं मिल रहा है, तो stability maintenance है, तो आपको ऐसा नहीं कि dip में आपको buy करना है, हमने यहां नहीं बोला कि यहां बोला कि यहां बोला कि यहां बोला कि यहां पर chances के ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि negative news है, तो उसको 4-5 दिन लगते हैं, थोड़ा सा stable होने में, थोड़ा सा यहां पर लोगों में डर का माहूल रहता है, sell out जाता रहता है, तो वो चीजे stable होने में थोड़ा सा time लगता है, तो यहां पर थोड़ा सा buy, यहां पर buyers भी आ रहा outlet जो है, खुलेगा, मेटावर्स के अंदर, वो भी उसमें इंटरेस बता रहे हैं, तो यहां पर मैं आपको बता रहा हूं कि किस एरिया पर आपको buy करना है, 2.6 USD, अभी इसकी price चाल रही है, यहां से अगर थोड़ा सा moment नीचे के तरफ होता है, 2.5 वाल एरिया तक जाता है अगर, तो वो best area है, हलाकि अभी भी कोई इतना moment नहीं देखने को मिला है, इस area पर भी आप बाई करेंगे, तो आने वाली दूना आपको long term के perspective से भी अच्छा भाइदा होगा, short term के भी, और as a trader है, तो वहां पर भी आपके target जो अच्छे hit होंगे, तो यहां पर आपको buy कर round का profit देखने को मिलेगा, maximum profit है, moment, एक ही moment होगा यहां पर, थोड़ा सा moment होगा, BTC थोड़ा सा, अगर moment दिखाता है, तो यहां पर भी एक अच्छा moment हमें देखने को मिलेगा, इस area को यह touch करता हो, देखेगा, उस से उपर के targets जो है, आप hold करते हैं, अगर short term के perspective से, तो भी shine दिखाई दे रहे हैं, या थोड़ा सा moment नीचे के तरफ दिखाई दे रहे हैं, तो वहाँ पर आपको sell out करता है, trader जो है, वो regular charts को नेजर बनाए रख सकता है, क्योंकि हम इतने जल्दी नहीं बता पाएंगे आपको कि आपको कहाँ sell करना है, वो आपको depend है कि आपको कितना knowledge है, market का ही सारी शीज़े, short term के perspective से, उपर के target जो है, 4.4 USDT पर इसको resistance area face करने को मिलेगा, और इससे उपर closing करता है, तो एक support भी यह maintain करेगा, 4.4 के बाद 5.3 से लेके 5.4 वाला area है, उसके बाद 7.2 वाले area पर इसको resistance face करने को मिलेगा, और उसके बाद 9.8 और 9.8 के बाद यहां पर इसको resistance face करने को मिलेगा, और यहां से फिर उपर वाला area 13, 12, 13 USDT और स्काल टाइम है, यह वाले area देखने को मिलेगा, long term का perspective है, तो यहां से आप इसके target जो है, अच्छा यह coin आपको 1-2 साल में perform करेगा, अच्छा मतलब 30 USDT भी जा सकता है, और short term के perspective से आप 10 USDT से आपर knowledge के बाद ही आपर buy करें, आपर हम कोई financial advice नहीं दे रहा है, यह video से education purpose है, तकि आपको थड़ा knowledge हो सके, वीडियो अच्छा लागा, लाइक जरू करें, चैनल को subscribe कर लें, thank you